मेरे ससुर हर रात नौकरानी की मालिश करते। नौकरानी कमरे से निकलती तो लंबी अंगड़ाइयाँ लेती। एक दिन मैंने सोचा कि मैं भी ससुर से मालिश करवा लेती हूँ। एक दिन नौकरानी के कपड़े पहने और ससुर के कमरे में जाकर सफाई करने लगी। उस रात ससुर ने मेरी चीख निकाल दी। ससुर ने तो मेरे साथ ससुर हर रात नौकरानी की मालिश करते। नौकरानी कमरे से निकलती तो लंबी अंगड़ाइयाँ लेती और काम पर लग जाती। मैं सोच सोच कर हैरान होती। एक दिन मैंने सोचा, मैं भी ससुर से मालिश करवा कर देखती हूँ, ससुर कैसे मालिश करते हैं। नौकरानी के कपड़े पहने और ससुर के कमरे में जाकर सफाई करने लगी। मेरे होश उड़ गए। उस रात ससुर ने मेरे साथ वो किया जो मैं बीमार थी, इसीलिए पति कहने लगे, तुम्हारे लिए कोई नौकरानी रख लेता हूँ जो घर के कामकाज के साथ साथ तुम्हारी सेवा भी कर सके। मैं ससुराल में अकेली रहती थी, सास जिंदा नहीं थी, सिर्फ ससुर थे। मेरे पति की एक ही बहन थी जिसकी शादी हो चुकी थी, जबकि मेरे पति अपने ऑफिस चले जाते थे। ऐसे में घर में मेरे सिवाय कोई नहीं होता था, इसीलिए मैंने अपने पति की बात मान ली और उससे कहा कि आप ही कोई अच्छी नौकरानी की तलाश कर लें। मैं तो आस पड़ोस के लोगों को इतना जानती नहीं हूँ। वैसे भी मैं अपने घर से कहीं बाहर ज़्यादा निकलती नहीं थी। भगवान का दिया सब कुछ था। मैं तो हर वक्त बिस्तर पर ही लेटी रहती थी, क्योंकि पति और ससुर खुद ही नाश्ता करते थे और अपने अपने बर्तन धोकर चले जाते थे और फिर रात के खाने पर ही आते थे। मेरा जो भी खाने का दिल करता था वे हमें ऑर्डर कर लेती थी। ऐसे में घर के काम नहीं होते थे, मगर मेरे पति को मेरी बहुत फ़िक्र रहती थी। वे बार बार कॉल करके मेरे बारे में पूछते रहते थे। हमारी पसंद की शादी थी, इसीलिए मेरे पति मुझ पर जान छिड़कते थे, क्योंकि मैं जवान और खूबसूरत थी। मेरा पति मेरी खूबसूरत और अदाएँ देखकर दीवाना हो गया था मेरा, और वे चाहता था कि मेरे पैर ज़मीन पर ना उतरें। अब तो वैसे भी मैं इसके बच्चे की माँ बनने वाली थी। मैंने अपने पति को ये खुशखबरी बहुत जल्द सुना दी, इसीलिए वे मुझसे और भी ज़्यादा खुश था। ऐसे में वे मेरे खूब नखरे उठा रहा था, इसीलिए मेरे पति ने अगले दिन ही नौकरानी को रख लिया। नौकरानी का नाम रोशनी था। वे हमारे घर आई तो मैं उसे देखकर हैरान रह गई थी, क्योंकि वे बहुत ही खूबसूरत लड़की थी, नौकरानी बनने के काबिल ना थी। मैं सोच रही थी कि उसे नौकरानी बनने की क्या ज़रूरत थी। यही बात मैंने उनसे पूछी तो वे बात को टाल मटोल कर गई और फ़ौरन मुंह फाड़ कर कहने लगी, मालकिन आप मुझे पैसे कितने देंगी? आते ही नौकरानी ने मुंह फाड़ कर अपने पैसों के बारे में पूछ लिया और फिर मुझे अंदाज़ा हो गया कि इसे पैसे चाहिए थे, इसीलिए तो नौकरानी बनने पर मजबूर हो गई है। इसने जिस तरह से मुँह फाड़कर पैसों का पूछा था, मैंने भी वैसे ही जवाब दिया और कहा कि अगर तू रात दिन यहाँ रह जाओ तो मैं तुम्हें इतनी तनख्वाह दूँगी जितनी तुम मांगोगी। दरअसल मैं चाहती थी कि वे दिन रात मेरे साथ रहे, दिन में काम कर ले और रात को मेरी टांगें दबा दे। ये सुनकर उसने ज़ोरदार अंगड़ाई ली और उसका दुपट्टा नीचे सरक गया। मैं जिसका जिस्म देखकर भी हैरान रह गई, वे तो मुझसे भी ज़्यादा खूबसूरत थी। और मेरी तरह नखरेली भी थी। तभी तो कहने लगी कि ठीक है मालकिन, आपके पास रात दिन रह लूँगी। ये सुनकर मैं खुश हो गई। आजकल के लोगों के बड़े नखरे होते हैं, वे रात को काम करने पर तैयार नहीं होते थे। लेकिन इसने पैसे बताए तो मैं चौंक गई। इसने अपनी औकात से ज़्यादा पैसे मांग लिए थे। मैं इनकार करने लगी थी क्योंकि इसने क्योंकि इतने पैसे शायद मेरा पति देने पर तैयार ना होता। लेकिन फिर मैंने ये सोच कर रख लिया कि रात को जब मेरा पति अच्छे मूड में होगा उससे ये बात मनवा लूँगी। मुझे यकीन था कि वे मेरी बात मान लेगा क्योंकि मुझ पर इसकी जान बसती थी। इसीलिए मैंने नौकरानी से कहा कि ठीक है, इतने पैसे दे दूँगी, मगर तुम्हें काम तो सारे आते हैं ना। मेरी बात सुनकर उसने सर से दुपट्टा हटाया और सर झुकाने लगी। मैंने उसके बालों की तरफ देखा, उसकी चोटी इतनी लंबी थी कि मेरे होश उड़ गए। उसकी बालों से इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी कि मैं मदहोश होने लगी। वे बोली कि मैं घर के सारे काम करना जानती हूँ और खाना तो ऐसे बनाती हूँ कि आप उंगलियाँ चाटती रह जाएँगी। ये सुनकर मैंने अपने दिल में कहा कि वाकई इतनी खूबसूरत भी है और काम भी सारा आता है। खैर वे तो बाद में पता चलेगा, इसीलिए मैंने इसे फ़ौरन रख लिया और जल्दी से तीन चार काम बता दिए और अपने कमरे में आराम से लेटकर नाटक देखने लगी। ये नाटक मेरा फेवरेट था, इसीलिए मैंने इसमें इतनी मगन हो गई कि पता ही नहीं चला और शाम हो गई। मैं वक्त देखी तो याद आया कि मेरे पति ऑफिस से आने वाले होंगे। मैं फ़ौरन वॉशरूम गई, नहाई और तैयार हो गई। मैंने नया सूट पहनकर बाल बनाए और बाहर आ गई। तभी मेरे पति नहीं आए थे, मगर ससुर आ चुके थे। मैं किचन में गई तो हक्का बक्का रह गई। नौकरानी मुझसे भी ज़्यादा ज़बरदस्त पकौड़े बना रही थी और मेरे ससुर चाय पी रहे थे। मैंने ससुर से कहा कि ये हमारी नई नौकरानी है, आज से हमारे साथ दिन रात यहीं रहेगी। मेरे ससुर ने सर हिला दिया और पकौड़े खाने लगे। शायद उसे नौकरानी से ज़्यादा पकौड़ों में दिलचस्पी थी। मैंने देखा कि नौकरानी किचन में मालिक की तरह भागकर काम कर रही थी।
या मुझसे बर्तन नहीं हुआ। तो मैंने उसे गुस्से से कहा, चाय के साथ पकौड़े बनाने को किसने कहा? ये सुनकर नौकरानी ने मेरी तरफ चेहरा किया और कहने लगी कि मेरा अपना दिल चाह रहा था कि शाम की चाय के साथ कुछ चटपटा हो जाए, इसीलिए मैंने बना दिया। अगर आपको नहीं पसंद है तो अपनी पसंद बता दें, मैं आपको वही बना दूँगी। मैं अभी कुछ कहने ही वाली थी कि पीछे से मेरे पति आ गए और मेरे कंधे पर बाजू रखकर कहने लगे, मेरी प्यारी बीवी को पकौड़े से ज़्यादा प्यार है। ये सुनकर मैं उसे घूरी, आज तुम किचन में कैसे आ गए? ये सुनकर मेरे पति कहने लगे कि मैं तुम्हें ढूंढते हुए किचन में आया था, मगर किचन में इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी कि मैं सीधे किचन चला आया। ये कहकर मेरे पति ने एक पकौड़े अपने मुंह में डाल दिया और उसे खाने लगे। मैंने उनसे फ़ौरन रोक दिया कि तुम्हें हाथ तो धोया ही नहीं है। ये सुनकर उसे भी एहसास हुआ और हम दोनों किचन से बाहर चले गए। रात हुई तो मैं अपने पति से कहा कि आज बाहर खाना खाते हैं। ये सुनकर वे कहने लगे कि यार आज तो नई नौकरानी रखी है, इसके हाथ का कुछ अच्छा खाते हैं, इसके हाथ का कुछ अच्छा खाने तो कल बाहर खाना खा लेंगे। ये सुनकर मेरा मूड ख़राब हो गया और मैं उससे नाराज़ हो गई। मैंने कहा, लगता है नई नौकरानी आपको कुछ। ये सुनकर मेरे पति ने अपने कानों को हाथ लगाया और मुझसे माफ़ी मांगते हुए कहने लगे, यार मैं तो ऐसे ही बात कर रहा था, वे बेचारी खाना बना चुकी होगी, वे भी बेकार जाएगा। पति ने सफाई दी तो मैंने आगे बढ़कर इसका कान पकड़ लिया और उससे कहा कि अच्छा वे आते ही बेचारी हो गई है, इसका इतना ख्याल है तो मैं जो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ इसकी कोई फ़िक्र नहीं है। मैं नाराज़ होकर उससे दूर जाकर बैठ गई। मेरे पति की जान पर बनाई थी। वे मेरे पास आया और कहने लगा कि मूड ख़राब मत करो, अभी खाना खाने चलते हैं और वापस आते हुए तुम्हें आइसक्रीम भी खिलाऊंगा। ये सुनकर मैं हंसी और हम खाना खाने चले गए। हमें वापसी पर बहुत देर हो गई। मेरा पति तो फ़ौरन बिस्तर में घुस गया, जबकि मैं किचन में आई, जहाँ पर सारी चीज़ धुली धुलाई और सही तरीके से रखी हुई थी। मैंने फ्रिज का दरवाज़ा खोला तो खाने की खुशबू ने मेरे कदम रोक दिए। मैंने चम्मच से उठाकर मुंह में डाला तो मुझे खाने में इतना जायका लगा कि वाकई नौकरानी के हाथ में तो जादू है। मैंने फ्रिज बंद कर दिया और सोचा कि सुबह नाश्ते में खा लूँगी। हम नौकरानी को बोलकर नहीं गए थे, इसीलिए इस बेचारी ने हमारे लिए ज़्यादा खाना बना दिया था। तभी मुझे याद आया कि मैं नौकरानी के कमरे में भी देख लूँ कि वे सो रही है या नहीं। मैंने सुबह उसे उसका कमरा दिखा दिया था, इसीलिए वे सोने के लिए खुद ही चली गई थी। मैं किचन से निकली और नौकरानी के कमरे के दरवाजे पर हाथ रखा। मैं देखना चाहती थी कि वे जाग रही है या सो रही थी, मगर दरवाज़ा अंदर से बंद था, इसीलिए मैं अपने कमरे में आई और सो गई। सुबह मेरी आंख देर से खुली थी।
मेरे जिस्म बहुत सुन हो रहा था, इसीलिए मैं नहाए बगैर बाहर निकल आई। नौकरानी किचन में थी। मैंने उससे पूछा कि मेरे पति ने नाश्ता कर लिया था। ये सुनकर उसने जवाब दिया, जी हाँ, ऑमलेट पराठा और चाय पी लिया था। रोज़ मेरे पति यही नाश्ता करते थे, इसीलिए मैंने ये बात नौकरानी को बता दी थी। तभी मुझे ससुर का ख्याल आया तो वे कहने लगी कि हाँ, उनको सिर्फ चाय पी थी। मेरे ससुर नाश्ते में सिर्फ चाय पीते थे और फिर कॉलेज चले जाते थे। मेरे ससुर कॉलेज में लेक्चर थे। ये सब पूछकर मैं नौकरानी की तरफ देखने लगी। आज भी वे बहुत ज़्यादा तैयार थी। उसने आज अपने बालों को खोल रखा था और लाल कपड़े भी पहने थे। उसने मुझे नाश्ते को पूछा तो मुझे रात वाली सब्ज़ी याद आ गई। मैंने उससे कहा कि मुझे फ्रिज में रखी हुई सब्ज़ी गर्म करके चाय के साथ दे दो। ये सुनकर वे कहने लगी, मुझे नहीं पता था कि आप दोनों बाहर खाना खाएंगे, इसीलिए मैंने ज़्यादा सब्ज़ी बना दी है। ये सुनकर मैंने उससे कहा कि हमारे घर में सब्ज़ी वैसे भी ज़्यादा बनती है, हम सुबह नाश्ता भी उसी के साथ कर लेते हैं। ये सुनकर उसने मुझे सब्ज़ी गर्म करके दी और कहने लगी कि मैं आपका कमरा साफ़ कर देती हूँ। इसी वक्त मुझे याद आया कि मैं उससे पूछूँ तुम्हारा कमरा अच्छा लगा था, बिस्तर अच्छा था या नहीं। मैंने पूछा, वे कहने लगी कि हाँ अच्छा था, लेकिन कमरा का वॉशरूम इतना अच्छा नहीं है। मुझे गर्म और ठंडा दोनों पानी में नहाना पसंद है, क्योंकि मैं गर्म पानी से नहाती हूँ और ठंडे पानी से अपना सर धोती हूँ। ये कहकर वे किचन से निकल गई और मैं इसी बात पर हंसने लगी और नखरे तो ऐसे दिखा रही थी जैसे घर की नौकरानी नहीं बल्कि महारानी हो। मैं सब्जी देखकर हंस रही थी। इस दिन मैं थकी हुई थी, इसीलिए मैंने दोपहर के वक्त नौकरानी को अपने कमरे में बुलाया और उससे कहा कि मैं रात को बाहर गई थी, इसीलिए मेरा जिस्म दर्द कर रहा था, तो मेरी मालिश कर दो। ये सुनकर वे मेरे पास बेड पर बैठ गई और मालिश करते हुए कहने लगी करते हुए कहने लगी, आप अपने पति से मालिश करवाया करें। ये सुनकर मैं शर्मा गई और उसने कहा, तो तुम कुंवारी हो, मगर तुमने ये इतनी बड़ी बेशर्मी वाली बात कर दी है। ये सुनकर वे हंसती और कहने लगी कि मालकिन, मैं घाट घाट का पानी पी हुई हूँ। इससे पहले कई घरों में काम किया है, कई मालकिन बदली हैं और उनके सारे राज यहाँ मेरे सीने में दफन हैं। ये सुनकर मेरा मन कर रहा था कि उससे मैं बात पूछूं, क्या लड़कियां अपने पति से भी मालिश करवाती हैं? ये सुनकर वे बोली कि बिल्कुल जी, अक्सर औरतें अपने पति से पैर दबवाती, आजकल तो अमीर मालकिन अपने नौकरों से भी मालिश करवाती हैं। ये सुनकर मुझे शर्म आ गई थी। ये नौकरानी कई घरों में काम करती आ रही थी, इसीलिए इसने ये सब होते हुए देखा होगा।
इसके बाद वे देर तक मेरी मालिश करती रही। इसके बाद किचन में चली गई। रात हुई तो हम दोनों पति पत्नी लेट गए। मैंने पति की तरफ करवट ली और दर्द कराते हुए कहा कि आज तो मैं बहुत थक गई हूँ। ये सुनकर मेरा पति कहने लगा, चलो ठीक है, उठो, मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ। ये सुनकर मैं घबरा गई। मैंने सोचा था कि आज रात उनसे मालिश करवा लूँगी, मगर मेरा पति ने मुझे डॉक्टर की बात कह दी तो अंदर ही अंदर मुझे गुस्सा आ गया। पता नहीं कौन सी औरतें होती हैं जिसके पति ये काम भी कर देते होंगे। मैंने करवट ली। मुझे याद आया कि नौकरानी से कह दूँ कि वे मुझे गर्म दूध करके दे दे। उठकर मैं नौकरानी के कमरे तक गई। मैंने हल्की सी दस्तक दी, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। ऐसा लग रहा था जैसे वे कमरे में थी ही नहीं। ये देखकर मैं हैरान रह गई। मैं किचन में जाने के बजाय अपने कमरे में आकर लेट गई। सुबह मैं जल्दी जाग गई, इसीलिए अपने ससुर और पति के साथ नाश्ता किया। पता नहीं इस नौकरानी में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी। सुबह सवेरे नहा धोकर तैयार हो जाती थी जैसे कि वे शादीशुदा हो और पति को दिखाने के लिए इतना सस्ती संवरती हो। पता नहीं ये किसको दिखाने के लिए इतना सस्ती है। मैंने अपने कपड़ों की तरफ देखा, मैं नौकरानी लग रही थी और वे मालकिन लग रही थी। मैंने बड़ा सा मुंह बनाया तो मेरे पति ने देख लिया और कहने लगे कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। ये सुनकर मैंने फ़ौरन कहा, नहीं आप ऑफिस जाइए, मैं नौकरानी के साथ चली जाऊँगी। पति और ससुर के जाते ही मैंने नौकरानी को साथ लिया और डॉक्टर के पास चली चली गई। इसने तीन चार दवाइयाँ दी। वैसे डॉक्टर तो बहाना था। दरअसल मैं बाज़ार में कुछ खरीदना चाहती थी, इसीलिए मैंने रोशनी से कहा कि वे मेरे साथ बाज़ार चले। फिर हम एक दुकान में आ गए। मैं कुछ अपनी ज़रूरतों की सामान देखने लगी, जबकि रोशनी कपड़ों को देखने लगी। ये देखकर मैं जल गई। मैंने देखा तो ऐसा कर रही थी जैसे कि अभी खरीद लेगी। मैं उसकी हरकतों पर हंसने लगी। मैंने दुकानदार से कहा कि वे मुझे ये चीज़ पैक कर दे। मैं पैसों पर दुकानदार के साथ बहस करने लगी, जबकि नौकरानी गायब हो गई। इसने अपने साथ एक बैग रखा हुआ था जो कि पहले खाली लगता था, मगर अब मैं इस बैग की तरफ देखा तो मैं शक में पड़ गई, क्योंकि अब वे पूरे भरा हुआ था। मैंने इससे ये बात नहीं कही, मगर मेरे दिल में शक बैठ गया था। इसीलिए घर आते आते मैंने फ़ैसला किया कि मैं किसी बहाने से इसका बैग देख लूँगी। इसीलिए घर आते आते मैंने फ़ैसला किया कि मैं किसी बहाने से इसका बैग देखूँगी कि इसने बैग में क्या छिपाया हुआ है। घर आते ही वे अपने कमरे में चली गई ताकि इस बैग को कहीं छुपा सके। इसीलिए मैं भी इसके पीछे आ गई और बहाने से कहा कि मेरी तबीयत फिर से ख़राब हो रही है, तुम किचन से पानी लेकर आओ, मैं दवा में दवाई खा लेती हूँ। ये देखकर वे घबरा गई। बैग अपने बेड पर रखा और किचन की तरफ चली गई। मैंने जिसके जाते ही बैग देखा तो मेरी आँखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि सामने ही लाल रंग की साड़ी बैग के अंदर से दिख रहा था। ये साड़ी कम से कम पच्चीस हज़ार की थी। इस मामूली सी नौकरानी के पास पच्चीस हज़ार कहाँ से आए, जो कि इतना कीमती साड़ी खरीद लिया। मैं हैरान परेशान इस साड़ी को देख रही थी। नौकरानी पानी लेकर आई तो मैंने झट से बैग को बंद कर दिया और पानी पीकर अपने कमरे में आ गई। तभी मुझे ख्याल आया और मेरा खून खौल गया। कहीं इसने चोरी तो नहीं कर लिया है। ये सोचकर मैंने अपने कानों को हाथ लगाया और खुद से कहा कि आइंदा मैं इसके साथ कहीं नहीं जाऊंगी। ये नौकरानी तो अपने साथ साथ मुझे भी फंसवाएगी। फिर मैंने सोचा कि अगर उन्हें ये बात बताऊंगी तो कहेंगे कि इस चोर नौकरानी को फ़ौरन घर से निकाल दो, लेकिन इतनी जल्दी मुझे कोई दूसरी नौकरानी कहाँ से मिलेगी। ये सोचकर मैंने उन्हें नहीं बताया। वैसे भी आज मेरे पति के सर में दर्द था, इसीलिए उन्होंने मुझसे कहा कि मेरे लिए चाय बना लो। ये सुनकर मैं किचन में जाने लगी। तभी मैंने सोचा कि नौकरानी से कह दूँ वे चाय बना दे। इसके दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा अंदर से लॉक था और इतनी दस्तक सुनकर भी उसने दरवाज़ा नहीं खोला था। तो मैं मजबूर होकर खुद किचन में गई और चाय बनाकर लेकर आ गई। चाय बनाने के बाद मेरे पति जल्दी से सो गए, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं डॉक्टर की दवाई इस्तेमाल कर रही थी, इसीलिए रात को नींद की परेशानी होती थी। बार बार उठकर वॉशरूम जाना पड़ता था। आधी रात के वक्त मेरी आँख खुली तो मैंने अपनी खिड़की से किसी को बाहर सहन में देखा। मैंने ध्यान से देखा तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि वे नौकरानी थी और वे दुल्हन के रूप में थी। इसने वही साड़ी पहनी हुई थी जो इसने सुबह चुराई थी। ये देखकर मुझे डर लगने लगा, पता नहीं कि ये नौकरानी थी या कोई चुड़ैल। मैं तो डर के मारे सो गई। सुबह किचन में नाश्ता करने गई तो नौकरानी पूछने लगी, आज आप बहुत थकी थकी लग रही हैं, सब ठीक तो है? ये सुनकर तो मुझे रात वाला किस्सा याद आ गया। मैंने उसे बताया कि मैं ठीक हूँ। वे बेफिक्र होकर बर्तन धोने लगी। तभी मैंने उससे पूछा कि तुम पर कोई जिन भूत तो नहीं आते? मेरी बात सुनकर वे हंसने लगी। मैं किसी को चिपकने नहीं देती और वैसे भी जिन भूत चुड़ैल तो मुझे देखकर ही भाग जाते हैं। ये सुनकर मैं सोचने लगी कि फिर वे कौन थी। मुझे इस नौकरानी पर शक था, इसीलिए रात हुई तो मैंने फैसला किया कि आज रात ये देख कर रहूँगी कि मेरी नौकरानी रात को अपने कमरे में होती भी है या नहीं। ये जानने के लिए मैंने शाम होते ही उसके कमरे की खिड़की खोल दी और उसके ऊपर पर्दा डाल दिया ताकि इसे शक ना हो। रात हुई तो मैं अपने कमरे से निकली और नौकरानी के कमरे की खिड़की से अंदर कूद गई। कमरे में अंधेरा था। मैंने जैसे ही लाइट जलाई मैं हैरान रह गई, क्योंकि बिस्तर ऐसे पड़ा था जैसे इस पर कोई इंसान कभी सोया ही नहीं हो। बिस्तर पर कोई सिलवट तक नहीं आई थी। बिस्तर पर वही चादर बिछी हुई थी जो मैं बिछा कर गई थी। इसका मतलब था कि ये एक रात अपने बिस्तर पर नहीं सोई थी। इसीलिए तो मैं जब भी इसके कमरे में आई, इसने अंदर से मुझे कोई जवाब नहीं दिया। अब मैं शक में पड़ गई, ये अपने कमरे में नहीं सोती तो कहाँ और किसके साथ सोती है। ये बात जानने के लिए मैंने घर के तमाम कमरों की चाबियाँ उठाई और घर के सभी कमरों को एक एक करके चेक करने लगी। तभी मेरे ससुर के कमरे का दरवाज़ा बाहर से खुला तो मैं शर्म से पानी पानी हो गई, क्योंकि सामने मेरी नौकरानी मेरे ससुर के बिस्तर पर लेटी उससे मालिश करवा रही थी। ये देखकर मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया और अपने पति को बुला लिया। मेरे पति ने ये सब देखा तो अपने बाप पर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाए और कहा कि मैंने आपसे कितनी बार कहा है कि शादी कर लो, मगर आपने हमेशा इनकार कर दिया और मैं आपकी एक भी बात नहीं मानूँगा और सुबह होते ही आपके लिए कोई अच्छी सी लड़की तलाश करूँगा। ये सुनकर मेरे ससुर कहने लगे कि मैं शादी कर चुका हूँ और यही मेरी बीवी है। हम दोनों ने छिपकर शादी की हुई है। रोशनी मेरे कॉलेज में पढ़ती है। इसके माँ और बाप नहीं थे। इसके मामा ने इसके साथ बहुत बुरा करना चाहते थे। इसके मामा ने इसके साथ बहुत बुरा करना चाहते थे। रोशनी पढ़ने में बहुत अच्छी थी। कुछ दिनों से रोशनी कॉलेज नहीं आ रही थी तो मैं पता किया इसकी सहेलियों से पता चला कि इसके मामा इसकी शादी कर रहे हैं, वे भी अंधे बुढ़े लड़के के साथ। मैंने रोशनी से बात की और रोशनी अपने घर से भाग आई। हमने छिपकर शादी कर ली। पहले मैंने इसे फ्लैट में रखा हुआ था, मगर इसने मुझसे कहा कि मुझे अपने घर ले चलो ताकि हम रात दिन एक दूसरे के पास हों। हमने ये नौकरानी वाला खेल किया और यहाँ नौकरानी बनकर रहने लगी। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि उन दोनों ने मिलकर हमें बेवकूफ़ बनाया था। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने मेरे पति ने कहा, मेरे पापा से गलती हुई है, मगर इसने कोई गलत काम नहीं किया है। इन्होंने तो अच्छा ही किया है। इस लड़की से शादी करके ये इस रिश्ते से इनकी बीवी हुई, इसीलिए ये उनके साथ कुछ भी कर सकते हैं। और देखते देखते कब वे नौकरानी मेरी सासू माँ बन गई और मैं इससे काफ़ी दिन नाराज़ रही, क्योंकि एक तो अब मुझे अपने लिए दूसरी नौकरानी रखनी पड़ेगी और दूसरा वे काफ़ी खूबसूरत है। मुझे एक दोस्त के रूप में सासू माँ मिल गई। कुछ दिनों के बाद मुझे एक बेटी पैदा हुई और हम खुशी खुशी रहते हैं।